कि अब आटा एक वेक्टर देखते हैं, NCRT में इस वेक्टर लिखा हुआ है, इसके एक बड़ी से फोटो बराई गही है, हार साल NCRT को पूझती है, NCRT दो नहीं पूझती है, आपकी बोर्ड में पर कुछचन आते हैं, इसके कुछचन जो है नीट में भी आते हैं, तो कौन सा है, यह देखिए और दो नीट में नेट लिखा है, PBR 321, तो अगर आप PBR 321 देखें, तो यहां P पलाजमिट हैं, अगर आप देखें तह यह पलाजमिट हैं, यह देखिए, किसका पलाजमिट हैं, अभी में बनाता हूँ, यहां B माने बोलीबर हैं, मतलब है अब इसका मतलब साफ साफ दिख रहा है कि इसमें जो रोटरी गी उसमें पोलीवर है यह साइंटिस्ट के नाम और यह प्लाजमीड है मतलब पी बी आर का फुल फाम हुआ जिसमें पी साइलेंट है बी आर केपिटलेटर में 322 लिखा हुआ है तो अगर आपको अब अगर से क्लियर करना है तो आप ऐसे लिख सकते हैं यह जो है अर्टिफिस्यल प्लाजमीड है मतलब नेचर्ल प्लाजमीड नहीं है अर्टिफिस्यल प्लाजमीड है अर्टिफिस्यल प्लाजमीड आफ बैक्टिरिया है जिसका नाम इस्टिराशिया कोलाई है इसी कोलाई का यह artificial plasmid artificial मतलब हम जो इसमें पढ़ेंगे figure में वो इसमें होता नहीं है इसे बनाया विया है दूसरी बात अगर आप लिखना हो तो सबसे पहली बात तो आपने यहाँ पी का मतलब लिख दिया कि भाई यह artificial plasmid है अगर देखा जाए तो developed by developed by bolivar and rodrigus developed by bolivar and कौन scientist है इनका नाम है rodrigus यह एक scientist है जिनका नाम rodrigus है और bolivar है सबसे पहले इनोंने इस vector को बनाया था artificial vector को तो यह क्या है एक तरह का cloning vector है अगर आप देखें तो एक तरह का क्या है cloning vector है cloning vector है यह से किसी भी desired जीनका हम ट्रांसफर कर सकते है अब इसके पास क्या क्या है इसके पास पहला है origin of replication यह पहली site है इसके अंदर यह से हम लोग कहते हैं origin of इसको certainly हम लोग ORI से रिप्रेजेंट करते हैं ORI से, origin of replication को अगर आप NCRT में इस plasmid का future figure देखें NCRT ने figure को कैसे बनाया देहां से देखें अगर तो तो अगर आप NCRT figure देखें तो यह ऐसे circular DNA है तो सबसे पहले आपको यह समझना है कि double standard circular DNA है यह यह plasmid है जिसका नाम है PBR अभी बाद में लिख लेंगे पहले हम लोग इस plasmid की locations लिख लेते हैं यह double standard DNA है कर आप इस समझ पहें तो यह कोई circle नहीं है यह double standard DNA है अगर आप यहां से देखें तो यहां से लेके मतलब यह location है इस plasmid की यहां तक ऐसे बना देया यह location है जहां पर एक खास तरह का gene है मतलब इतने DNA के segment मिलके इतने DNA के segment मिलके यहां पर एक gene जोड़ा गया है जिस gene का नाम tetracycline है यह दीखें मतलब tetracycline यहां पर एक gene है DNA का यह वो segment है जिससे tetracycline gene का मतलब यह plasmid जो है tetracycline gene के against resistant है यह मतलब वो दूसरा देखें इसी तरह से अगर आप इधार देखें तो यह देखें यह location DNA की वो है ऐसे बना लेया यह DNA की वो location है यहां पर DNA की वो location है जिस location पर एक दूसरा gene है जिसका नाम ampicillin यह देखें ampicillin और tetracycline अगर आप देखें तो ampicillin यहाँ पर ampicillin है tt का मतलब tetracycline मैं भी आप लिए देता हूँ मनकि अगर आपको डर है तो आप लिए लिए कि यहाँ पर ampicillin क्या हूँ एंपी सिलिन क्या है ampicillin यह एंटिबाइटिक है एंटिबाइटिक gene है tt मतलब क्या हूँ टेट्रा साइक्लिन यह टेट्रा साइक्लिन यह देखें ampicillin और tetracycline यह दो gene है इन्हें हम लोग इसके इस बैक्टिरिया में यह plazid में हम लोग इन्हें selectable marker कहते है क्योंसे marker लिख दीजिए किसर इन्हें हम लोग selectable marker कहते है यह जो दो gene है इन्हें figure बाला होगा है चलिए भाई लिख दिया आप अब आप दूसरी location मनाईए अगर आप इस DNA में देखें इस location पर देखें यहाँ पर देखें इस जगा पर यह यह location है जहाँ पर अगर आप उपर देखें इसमें एक खास अरा की protein है जिसका नाम ROP है यह देखें लिखा हुआ है ROP तो अगर आप ROP का पूरा मतलब लिखना चाहते हैं तो helps in यहाँ लिख दें helps in replication of plasmid helps in replication of plasmid यह plasmid के replication में मदद करते हैं helps in replication of plasmid आरूपी का मतलब यह हुआ यह यहाँ पर location है अगर आप इसके तीसरी location देखना चाहते हैं एक location इसमें और है यहाँ पर यह वो जगा है जिसे हम लोग ORI कहते हैं यह ORI वो जगा है जिसे origin of replication कहा जाता है अब यह क्या है यह plasmid है यह क्या है plasmid है फ्रस इसको और हमनों elaborate करते हैं अब मैं एक दूसरी pin से लिखता हूँ उनकी सारे नाम यहाँ पर देखिए चाहाँ पर आरूपी है यहाँ पर एक खास तरह restriction enzyme है जिसका नाम है PST first यह इस location को cut कर सकता है PST first आरूपी है यह लिखी कुछ location को cut कर सकता है इसे restriction side कते हैं जहाँ पर restriction endonuclease cut कर सकता है बलब PST first यहाँ पर palindomic sequences को cut कर सकता है इसकी जगा पर दूसरा desired gene जोड़ा जा सकता है यहाँ पर जहाँ पर tetracycline है यहाँ पर देखी एक enzyme है जिसका नाम है BAMS first और दूसरा enzyme है जिसका नाम है cell first यह दो enzyme है restriction endonuclease है जो इस section को cut कर सकते हैं इसी तरह से अगर आप यहाँ देखे एक enzyme है जिसे हम लोग कहते हैं PBU first यह देखी यह PBU first है और यहाँ पर देखे यहाँ पर CLA first है यह देखे CLA first है यह one enzyme के नाम है जो यहाँ पर section काट सकते हैं enzymes के नाम है यहाँ पर देखे तीन तरह के enzyme है अगर आप देखे तो यहाँ पर पहला enzyme है जिसका नाम है ECOAR first यह देखिए, ECO-R first दूसरा है, जिसका नाम है Hind second अब अगर आपने यहाँ पर PBU first second लिखा, sorry यहाँ पर आपको लिखना चाहिए PBU first, यहाँ पर PBU PBU second, और यहाँ पर यह जो जगा है यहाँ पर आपको लिखना चाहिए एक सर यहाँ पर इसका नाम है PST first, इस तरह अगर आप देखें, तो इस पूरे वेक्टर में इसका पूरा नाम लिख दीजिए ब्रेकट ले, ऐसे इसका नाम लिख दीजिए, इसका नाम है PBR 322 यह है PBR 322 जो प्लास्मिट है यह प्लास्मिट है, यह प्लास्मिट है S. C. R. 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 C. R site where DNA dependent DNA polymerase binds DNA dependent DNA polymerase binds and start replication यह वो जगह है जहां पर DNA dependent DNA polymerase चुड़ता है और और इस फ्लाजमिट का RECUTION करता है ऐसे ही फिगर आप को यहाद होना चाहिए, BAM 1st, CEL 1st, PVO 1st यहां पर PVO 1st है, पर 2nd है, वहां पर EKOVARD 1st है, HIN 2nd है, PST 1st तो यह बाहर बाहर चुड़ लिखे गये हैं अगर आप बाहर बाहर बाले देखें तो दो-TWE selectable marker हो गया यह पहली चीज हो गई दूसरा देखे इसमें दूसरा ORI है जैसे हम लोग origin of replication क्येते हैं और तीसरा देखे लिखा हुआ restriction sites है तो restriction sites जो है restriction sites वह है जहां हो restriction indonucleus enzyme ब् extension sites जो है जहां पर restriction indonucleus ہے जुर सकता है अगर इनका आप नौ लिखना चाहते है तो एक तरफ से नाम रिखिए एक इंजाय में जिसका नाम है बैमियाश फर्स्ट ये देखिए PST फर्स्ट है फिर देखे बेटा PPU फर्स्ट है फिर देखें PST फर्स्ट है और कोई नाम CLA फर्स्ट है तो अगर आप देखें तो टोटल आठ करीब आठ इंजाय बाहर बाहर लिखे गया है 3, 3, 6, 2, 8 हम लिखा कितना 4, 3, 7, कोई एक बच रहा है PST हो गया है CELL FAST CELL FAST नहीं हुआ यह लिख दीजिए मतलब यह सारे ENGYMES के नाम है यह ENGYMES के नाम है जो आपको इस PLASMIT के दिखाई सकते हैं इन जगों पर PLASMIT SIXN काट सकता है PLASMIT SIXN काटने के बाद यहाँ पर ले आगे DESIRED जिनको जोड़ा जा सकता है जो बाहर बाहर लिखा गया है बाहर बाहर RESTRICTION INGYMES के नाम लिखे गया है अंदर जो है दो SELECTABLE का MARKETNER के नाम लिखे गया है यह ORIGIN OF REPLICATION है ROP का FUNCTION में ने पढ़ा दिया आपको अब देखिए ORIGIN OF REPLICATION जो है IT SUPPORTS HIGH COPY NUMBER मतलब यह कहते हैं कि सही बात यह है कि IT SUPPORTS HIGH COPY NUMBER अगर ऐसा हो जाए कि यह ज़्यादा से ज़्यादा कापी बनाए IT SUPPORTS HIGH COPY NUMBER तो सहीद ज़्यादा अच्छी स्थिति हो जाए IT SUPPORTS HIGH COPY NUMBER इसको HIGH COPY NUMBER को सपोड करना चाहिए HIGH COPY NUMBER मतलब इस PLASMID के ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा कोपी बन सके तो ORIGIN OF REPLICATION वो जगा है प्लाजमिट पे artificial प्लाजमिट पे जहाँ पर DNA, Dependant, RNA, Polymeray जोड़ता है और इस और इस प्लाजमिट का रिप्लिकेशन कराता है दूसरा देखे अगर आप देखे तो दूसरा जो है Selectable Marker एक प्लाजमिट के अंदर दूसरा जो खास पॉइंट है उसे हम लोग कहते है Selectable Marker यह देखे यह है Selectable Marker Selectable Marker उड़े कहते हैं इसके अधार पर आप Transformant और Non-Transformant को differentiate करते हैं Selectable Marker जो है It ऐसे लिख सकते हैं It can It help in It help in Identification of It help in Identification of Identification of Transformant Transformant and Non-Transformant इसके कारण Identification होता है Transformant का and Non-Transformant का आखिरी पहले आपको यहाँ पर एक नया सब्द मिला है कि भाई Transformant एक सब्द आ गया और दूसरा मिल गया Non-Transformant तो अब यह कैसे पता चलेगा कि Transformant माने क्या होता है तो यह दिखी मैं फिर से पढ़ देता हूँ मैंने लिखा क्या है It helps in identification of Transformant and Non-Transformant यह जो Selectable Marker है यह Transformant और Non-Transformant को differentiate करने मदद करता है फाइदा यह होता है पहले आप Transformation माने समझे यहाँ पर एभी लिख सकते है Transformation माने क्या होता है तो अगर आप Transformation माने लिखे Transformation माने यह होता है कि Transfer of इसका मतलब आप समझे ले Transformation होता है Transfer of Transfer of foreign DNA Transfer of foreign DNA Transfer of foreign DNA into host cell अगर आप foreign DNA को host cell के अंदर transfer करते हैं तिस प्रक्रिया को हम लोग Transformation कहते है अगर आप NCI आटिम दिखेंगे तिसको आप आप फीकर पे लिखाया गया है यह मैं आप बना के भी सीखा देता हूं Transformation माने हुआ कि जब foreign DNA को हम लोग host cell के अंदर टागवर करते हैं तिसे हम लोग Transformation कहते हैं या आप इसे देख ले पुले आपने इस पे डिजाइर जीन को लेगे जोड़ दिया था यह देखें यह तो जब आपने इस प्लाजमित के साथ अपने इसे खाद प्लाजमित को भी जोड़ दिया था तो आपने इसेhait साथ हplG तिसे कहते हैं जब किसी फॉर्ण बहा है भी यालोर भी डीजर जिन को जोड्क देते खिते हैं तो ऊसे रिकॉमिनेंट कहते हैं फिर आप ने आपुते अलुकूनों को प्लाजमिट को बेजा था यह लेकिए कौनों से सिल है अगर मैं अपसे पुछें तो आपके अंगे सर ये host cell है इस host cell का नाम क्या है आप ये क्या सर सुबा सुबा आपने मजाग कर दिया इस host cell का नाम इस्टे राजिया कोला ही है तो जब आप इस recombinant DNA को इस host cell के अंदर भेजते हैं recombinant DNA को host cell के अंदर भेजते हैं तो प्रक्रिया को ट्रांसफार्मेशन कहा जाता है प्रक्रिया को क्या कहा जाता है ट्रांसफार्मेशन अगर आप इन C-18 देखेंगे तो आपको ये मिल जाएगा पहले तो आप ये क्लियर कर लें कि ट्रांसफार्मेशन होता क्या है अगर आपने इस बैक्टिरिया को यह जो वैक्टिरिया है अगर आपने इसको सिल के अंदर भेजा यह देखिए इस तति कुछ ऐसी हो जाएगी जब आप इसको ऐसे अंदर भीजेंगे तो प्रक्रिया का नाम क्या होगा transformation और जिस सिल के अंदर जाएगा उसे क्या कहेंगे ट्रांसफार्मेंट सिल कहेंगे जिसके अंदर ये गया उसे क्या कहेंगे ट्रांसफार्मेंट तो अगर ये सिल के अंदर चला गया तो उसे सिल को क्या कहेंगे ये जो सिल है ये ट्रांसफार्मेंट है यह क्या है टांस्फारमेंट है लेकिन अगर यह सिल के अंदर न जाता तब क्या कहते तब कहते कि सजैसे लौट अन्ट करा को altura करवाएंहें तो ऐने वालन लिख यह कुछ हीर यहां था है पड़िए जो टाउस्फारमेंट सिल होती है ये लिचें जो मीडियम में ग्रो कराते हैं, कल्चर मीडियम में क्या करते हैं यह देखें ग्रो कराते हैं, लेकिन जो नान टांसफार्मेंट होती है, जिसके अंतर हमारा डिजाइड जीने नहीं जाता है, जो नान टांसफार्मेंट है, इसको हम लोग इलुमिनेट करा देते हैं, मतलब इसक boris अगर आपसे पूचा जा है कि रताइए भई सेलिक्ली अजाम परकर का क्या का है तो सेलिक्टिबल मारकर आइनटिफिकेशन बदद करते है किस सिलके टांस पार्मेंट और ना टांस पार्मेंट के जो टांस पार्मेंट होती है जिसमें ये DNA चला जाता है उन्हें कल्चर मीडिया में तो हम सर्वाइब कराएंगे क्योंकि उसमें हमारे डिजार डिजीन पड़ा हुआ है लेकिन जो सिल के अंदर नहीं जाता है वो नान टांस्पार्मेंट होता है और उसे कल्चर मीडियो में सर्वाइबल के लिए हम भेशते नहीं है वो इलिमिनेट किया जाता है मतलब उसे खतम कर दिया जाता है अगर आप सेलेक्टेबल मारकर देखें ये CRT में तो सेलेक्टेबल मारकर का अगर आप नाम देखें तो ऐसे लिखा है एक सेलेक्टेबल मारकर है एम्पिसिलिन देखें फ्रीगर बना हुआ है वहाँ पर देखें एम्पिसिलिन है दूसरा है जिसे हम लोग टेट्रा साइक्लिन कहते है टेट्रा साइक्लिन ये देखें एम्पिसिलिन टेट्रा साइक्लिन और भी नाम डिखाए देखिए कनामाईसिन एक नाम है जिसे हम लोग कनामाईसिन कहते हैं और एक नाम है जिसे हम लोग मियोमाईसिन कहते हैं यह सब क्या है अगर मैं आपसे पूछूँ तो आप कहेंगे सर यह सब इंटीबायोटिक्स है क्या है यहिठा? antibiotic है इसका मतलब यह हुआ यह plasmid है recombinant plasmid है इस plasmid को अगर आप MPC-cellino statocycle के medium मेडू डालेंगे antibiotic है तो यह सरभाइव करेगा इसका मतलब यह recombinant है और अगर आपने इस plasmid को bacteriakног cilk अंदर डाल देया वो transformant है ट्रांस्फार्मेंट मैने जब वैक्टिया की अंदर प्लाजमिट को टाल दिया जाए तो अगर आपने इस फ्लाजमिट के चोड़ दिया तो यह कॉमिनेंट है तो अगर मैं आप से चुछ उन्ट एंट के अन्ट के नाम कितने हुगए लिए चारो माम किसे हैं साम आतता所 भी पिताव बैदार दर्लवार्ण सबस्वान को अंदर भी अरफ लेता अगी है मासम के जिसे कו से Western हैं सृक्पार्मान लौत मेट bikini मैं घरफ आ जाये अगाक किससे को सब्सक्राइट के बाधा कि चैपलिय के लिए भाड़ किसेorbие कि हम सिल्ख ले इंदर टेस्डाइब करते हैं तो अताइब initial 씨की तो अधर अधर जेगा प्लास्मिया और इ» सर्फॉर्मेंट इसे तरह से अभी तरह बहुत इस थे खब हुँ अगर सिल के अंदर ये recommend चला गया तो transparent है सिल के अंदर ये नहीं गया तो non transparent है तो अब आपको मैंने पढ़ाया कि किसी भी फ्लाजमिल के अंदर दो चीजे मैंने आपको शिखा दी पहले सिखाई origin of replication दोसरा स्लया सिखाया Selectable Marker, और ये तीसरी चीज़ की बात करते हैं, जिसका नहीं Recognition Sites तो पेटा देखिए, अब आपको इस PBR 322 का तीसरा फीचर पढ़ाते हैं, पहला फीचर पाया Origin of Replication, दूसरा फीचर पाया, Selectable Marker, तीसरा फीचर देखिए, मैंने Board के अल्रेटी लिख रखा है, Cloning Site तो अगर आप Cloning Site देखें, तो ये वो जगा है, Site where अगर आप लिखना चाहें, तो इसके बार इसे लिख दें, Site where Site where restriction endonuclease restriction endonuclease restriction endonuclease can cut the plasmid can cut the plasmid ये वो जगा है जहाँ पर restriction endonuclease particular plasmid के section को cut कर सकता है मतलब यहाँ पर plasmid जो है ये वो जगा है जहाँ पर plasmid जो है plasmid को enzymes cut कर सकते हैं ये जितने भी बाहर लिखे गए हैं ये सारे जितने भी नाम बाहर लिखे गए हैं ये सब के सब रिस्ट्रिक्शन इंडोनिकलेजेज है सब के सब रिस्ट्रिक्शन इंडोनिकलेजेज है ये जो बाहर लिखे गए है ये सब के सब रिस्ट्रिक्शन इंडोनिकलेजेज है तो अब मैं आपको ये सिखाना चाहता था सबके सब रिस्टिक्टन इंट निकलेस है मैंने भी आपको बताया कि टांसफार्मेंट और रिकॉमिनेंट पहले आप तो सब्द क्लियर कर ले कि रिकॉमिनेंट क्या है फिर मैं आपको आगे पढ़ाऊँगा सबसे पहले आपको दो सब्द आना चाहिए कि रिकॉमिनेंट क्या है ये चीज सबसे पहले ये आना चाहिए रिकॉमिनेंट क्या है तो रिकॉमिनेंट क्या है पहले आप इसे समझ ले अगर ये हमारा फॉरेंड येने है आप पहले इस बात को सिख ले पिर मैं आपको आगे कोई बात सिखाओ यह हमारा foreign dian है, यह हमारा plasmid है, यह हमारा desired gene है और यह हमारा plasmid है, अगर हम इन दोनों को लियाकर जोड देते हैं, तो हमें figure कुछ ऐसे मिलता है, इस तरह से, अब यह देखे, अगर यह इस तरह से है, यह इस से आकर जुड गया, तो इसे हम लोग रेकॉंबिनेंट कहते है recombinant कहते हैं यह पहले इस दिती है recombinant, मतलब अगर जुड़ गया तो यह recombinant है इसका मतलब इसका उल्टा एक चीज और हो सकती है अगर इसे foreign DNA न जुड़ा हो अगर इसे simply इसे plasmid पड़ा हो जिससे कुछ न जुड़ा हो तो इसे आप क्या कहेंगे आप इसे कहेंगे सर यह non-recombinant है यह क्या है? non-recombinant है क्योंकि इससे कोई चीज नहीं जुड़ी है यह पहला हो गया recombinant और non-recombinant का concept दूसरा देखिए अगर आपने इसे होश सिल के अंदर भेज दिया तो प्रक्रिया को क्या कहते हैं? transformation अगर आपने इसको भेज दिया सिल के अंदर तो क्या कहते है? होश सिल के अंदर इसे हम transformation कहते है अगर recombinant आया तो सूचिए अगर किसी सिल के अंदर यह चला आया यह देखिए यह देखिए अगर यह किसी सिल के अंदर recombinant DNA चला आया ये देखे रिकॉमिनेंट डियने चला आया ये तो इस सिल को हम को लोग कहते हैं कि इस सिल को हम लोग कहते हैं ट्रांसफार्मेंट क्या कहते हैं ट्रांसफार्मेंट ये देखे दूसरी स्थिति है अगर कोई स्चिराचिया कुलाई की सिल है इस्टेरीजek-Kulai की सिल है और इसके अंदर यह नहीं आया अगर यह नहीं आया और इसके अंदर हमारा normal plasma बड़ा हुआ है तो हम इस सिल को क्या कहते हैं इस सिल को हम लो के थे नोंडabout द्रान्सफार्मेंट in ओन्सफार्मेंट और नोंड़ figura कब मैट तलब क्या हो गया ये बात सिख लीजिए अगर हमारा डिजाइड जीन सिल के अंदर रिकॉमनेंट यह ने चलाया तो इसे हम ट्रांसपार्मेंट कहते हैं और नहीं आता है तो इसे नन ट्रांसपार्मेंट कहते हैं अब आईए हम लोग अपना काम सुरू करते हैं काम सुरू करने से पहले मैं आपको बताओं कि अगर आप देखें वहाँ पर फीगर में तो टेट्रा साइकलीन अगर आप ध्याँ से देखें तो टेट्रा साइकलीन जो सेलेक्टेबल मारकर है फिजर को ध्याँ से देखिएगा tetracycline जो selectable marker है यहाँ पर दो enzymes join कर सकते हैं एक enzyme join कर सकता है जिसका नाम bavis first है दूसरा enzyme join कर सकता है cell first यह दो enzyme जगा को join कर सकते हैं ध्याँ से देखिए इस tetracycline वाले region पर दो enzyme जुड़ सकते हैं bavis first और cell first का इस्तेमाल कर दिया अब यह जो plasmid हैं यह दो चीजों के लिए resistance हैं दो मीडिया पर सर्वाइब कर सकता है यह mpcline और tetracycline दोनों मीडिया में सर्वाइब कर सकता है अब हमने क्या किया देखिए bavis first bavis first का इस्तेमाल किया bavis first का इस्तेमाल करके cut the site of cut the site of tetracycline हमने tetracycline वाली location को cut कर दिया मतलब हमने bavis first का इस्तेमाल किया इस एकापर और tetracycline की gene की इस location को cut कर दिया जब हमने tetracycline वाली gene को cut कर दिया तो यह देखिए now the tetracycline gene now the tetracycline gene tetracycline gene tetracycline gene gets inactivated क्यों inactivated हो क्या क्योंकि हमने क्या किया हमने ये काम किया ये देखिए हमने bavis first का इस्तेमाल करके इस location को cut कर लिया यहाँ पर और यहाँ पर हमने लिया कि foreign DNA को अपने जोड दिया यहाँ पर हमने जब foreign DNA को जोड दिया तो यह gene क्या हो गया inactiv हो गया क्योंकि यह gene तब active रहता जब पूरा इसका DNA सेग्मेंट होता और हमने जब bavis first का इस्तेमाल करके उसकी half location को cut कर दिया तो tetra cycle का gene inactiv हो गया किसको insert करने पर foreign gene को insert करने पर inactivate हो गया इस प्रक्रिया को हम लोग insertional inactivation कहते हैं insertional inactivation करते हैं यह देखिए insertional inactivation मतलब यह हुआ कि अगर हम foreign DNA को लिया के बेमेच टेटा साइक्लिन वाली location थे बेमेच फरस्ट रिकाट करें वहाँ पर foreign DNA को जोड़ देंगे यह जो हमारा foreign DNA है इसको अगर हम लिया के जोड़ देते हैं इस जगा पर हमारे पास एसे बहुत सारी shells हैं कि नहीं है अब हमने क्या किया? हमारे पास एक experiment शुर किया हमारे पास एक experiment है हमारे समें challenge है कि क्या यह gene कटा या नहीं कटा? किसका gene? Teta Cyclin तो हमारे पास एक experiment है उस experiment में अगर आप देखें तो हमारे पास ये रिखिए देल सारे plasma पड़े हुए है ये रिखिए अब आप हमें पता नहीं है कि इस में कौन सा plasma transformant है या recombinant है और कौन सा plasma non-recombinant है हम यहाँ पर figure में तो दो देख पा रहे हैं लेकिन reality में हमें नहीं पता है तो हमने क्या किया इसमें डियर सारे जो plasmid थे इनको एक medium में इसे रखा अब हमने medium में रखा यह देखिए इस सारे plasmid को हमने पहले एक medium में सर्वाइव किया यह देखिए हमने पहले medium में डाला जब हमने डाला पहले इसे डाला MP-Celine के medium में यह देखिए MP-Celine के medium में डाला MP-Celine क्या है यह antibiotic है इस medium में हमने यह antibiotic है दूर में इस medium में हमने सारे उठा के टांसफार्मेंट को डाला जब टांसफार्मेंट को डाला या recombinant के सकते हैं अच्छा जी रिकॉंबिनेंट टांसपार्मेंट को बने डिफ्रेंस बता दिया है तो recombinant को अगर हम निटाला तो यह सही बना हुआ है अगर टांसपार्मेंट बनाना है तो इसके उपर हमको सेल बनाना पड़ेगी तो भी तो पता चलेगा अगर आपको मालीजी इसको रिकॉंबनेंट रिस पर देना है तो आप ऐसे भी कर सकते हैं यहाँ पर ऐसे चोटी-चोटी सेल्स बना देजे जिसके अंदर ये बैटेरिया बढ़ा हुआ है इसका दूसरा फिकर बना ले तब भी पता चल जाएगा दूसरा करीका देख लेए साइथ आपको चादे सा अच्छे समझ में आएगा यह देखिए इसका दूसरा एक्सपरिमेंट आप समझ लेए बहु जरूरी है ये बास सीखने का NCRT ने इसे बलाया हुआ है मेरा बरा मन है कि आपको ने किसी तरह से ये बास सिखा बाता तो साइथ अच्छा हो जाता यह देखिए हमारी पास दो तरह के डैक्टेरिया मेंदियों में पढ़े होगए है यह देखिए बैटेरिया पड़े हुए हैं ये ऐसे सिल्स पड़ी हुई हैं ये देखिए बैटेरिया की धेर सारी सिल्स पड़ी हुई हैं तो अगर मैं आपसे पूछो कि ये धेर सारी सिल्स हैं अगर सिल्क के अंदर आप रिकाउनलेंट को देख रहे हैं तो बताईए ये टांसफार्मे तो प्लाजमेट को braking और दर देखेंगे तो टांस्पारमेंट और नास पारमेंट देखेंगे हम इन चारों सेहे ख़रे तो ऑला कि सिल्स को माणलब इस ही तरह कि सेहें अगर आप सीब्स तर्फार्मेंट ही हैं इसमें और डाल दें है ऐ हम थाके इनको सिल के अंदर ड prat हमनेraph पादा नहीं है चारह देखे हैं यह नहीं पताइ इससे मेरी इसमें के मिरियूह में डाला इन चारणेश मिलिए hints तो हमें कुछ पता नहीं है, तो हमने यह ऐसे बना दिया, अब अगर आप देखें बिटा, तो इसमें देखें, मुझे पपी कुछ पता नहीं है, मैं आप आप कुछ बात सिखा दू, तो आपने MPC में डाला, तो इस मेडियम में आप यह देखेंगे, कि इसमें जो टांसफा यह देखें, टांसफार्मेंट मतलब जिसके अंदर उस चीन को भेजा गया है, जिसका टेटा सैकलिन इनक्टिव है, और नान टांसफार्मेंट उस टेटा सैकलिन को भेजा गया है, जिसका जो टेटा सैकलिन है, वो अक्टिव है, आप देखेंगे कि यह टांसफार्मेंट और non-transformant ये दोनों इस मेडिया में ग्रो करती हैं क्यों करती हैं? क्योंकि आपने BAMIAC1 से tetracycline को inactivate किया है insertional inactivation किसका किया है? tetracycline का किया है तो इसका मतलब transformant और non-transformant दोनों में Mpc active है इसका मतलब यह हुआ कि transformant और non-transformant दोन जो है Mpc active मेडिया में सरवाइब करेंगे फिर आपने अब इस सब के सब ग्रो कर रहे हैं इस सब के सब इस Mpc active मेडिया में ग्रो कर रहे हैं तो अब आपको क्या पता चंपाएगा है कि इसमें कौन से transformant है कौन से non-transformant है बोलिये कभी ने पता चल सकता है अब हमने क्या किया इसको अगले मीडियम में भेजा इन सारी cells को अगले मीडियम में भेजा अगले मीडियम में जब हमने भेजा तो आप यहां देख ले कि यह देखिए हमने अगले मीडियम में जब भेजा यह दूसरा मीडियम है यह देखें इस मीडियम को अगर आप चाहीँ लिख सकते हैं अर्प यह टेय़्रसाइकलीन का मीडियम नोका इस मीडियम को इस मीडियम में भेजा इन चारो सिल्स को मैं चारो सिल्स बना देता हूँ मैंने अपने हिसाब से अपने मन से बनाया है मैं अपने मन से इसको भी बना देता हूँ अब आपने इन चारो सिल्स को इस मेटेर में भेजा तो देखे क्या देखने को मिलता है अब आपने इंसल्स को चारो को इसके अंदर भेचा तो यह देखिए आपको फीगर में कुछ ऐसा देखने को मिल रहा है फीगर में आपको यह देखने को मिल रहा है कि देखिए इसमें ये सिल है जो सर्वाइब कर रही है ये सिल है जो सर्वाइब नहीं कर रही है ये सिल सर्वाइब कर रही है लेकिन ये सिल सर्वाइब नहीं कर रही है तो पताईए जो सिल सर्वाइब नहीं कर रही है इसका मतलब मुझ सिल उसमें टेटा साइक्रिन का जीन क्या है एक्टिव या इनेक्टिव बोलो भई, तो TETRA CYCLING के GENE क्या inactive है? इसका मतलब यह हुआ, कि TETRA CYCLING के GENE inactive है तो इसका मतलब जिसमें TETRA CYCLING के GENE inactive है, वो टांसफार्वेंट है तो इससे बताए कोन सर्वाइब नहीं करेगा? इसमें अगर आपसे पूछूं क्या टास्फार्मेंट सर्वाइब करेगा बताई भाई टास्फार्मेंट क्या होगा इसका तो टास्फार्मेंट क्या करेंगे डू नाट ग्रो क्यों मैं अगर आपसे पूछूं क्यों नहीं सर्वाइब करेंगे do not survive या do not grow मर चाहेंगे ये, क्यों मर चाहेंगे इसलिए मर चाहेंगे क्योंकि आपने बैम या फस्ट से यहाँ पर एक foreign area को जोड दिया जिससे tetra cycling gene inactive हो गया, दूसरा आप देखे इसमें जो survive कर रहे हैं non-transformant वो है जिनके non-transformant वो है जिनके, अगर आप समझें इस बात को non-transformant वो है जिनके tetra cycling gene active है तो जब tetra cycling gene active है तो ये survive करेंगे ये आराम से survive करेंगे ये आराम से survive करेंगे तो इस तरह से अगर आप देखें तो ये दो भी इडिया है जो transformant और non-transformant को survival देने के लिए मतलब clear करते हैं कि कौन से transformant है कौन से non-transformant है इसको clear कर लेते हैं फिर से फीकर देख लिजए हमने जब बेटिरिया में foreign DNA को जोड़ा तो हमने नहीं पता है कि इसमें कौन टांसफार्मेंट है कौन से non-transformant है हमने सारी बेटियल सेस को लिया के इसमें टांसफार्मेंट ना-transformant दोन सर्भाइप कर रहे हैं हमने आपको समझा दिया कि क्या होता है फिर हमने इसको जो टेटर साइक्रियल की मेडिया में डाला तो आप यह समझें कि हमने टेटर साइक्रियल वाले जीन पे बेग एस्टरस से इससे हैं लिया के जोड़ा जोड़ा अ मिन जोड़ा इस Patriot Carnife इने जोड़ा इसर ग्रीय कीरें खिंक्राम्नावम में जए जोड़ा तेड्रासकुर्णी का video, तो ऑ सिर जों सब्सक्राइश च्मन पर्तेजक्णी पर्खुर्णी ओर्ट्राय का डिया पर्धा कॉकants के रहा गय कह सकते हैं, कि सर देखिए, इस तरह से आप यहां पर इबात कह सकते हैं, सर देखिए, यहां पर जो जिसमें टेटर साइक्लिंग जीन इनक्टीब है, वो टांसफार्मेंट है, और जिसमें टेटर साइक्लिंग जीन इनक्टीब है, सरी, एक्टीब है, वो नान टांसफार्मे के लिए हमें दो मीडियम चाहिए एक मीडियम चाहिए एक मीडियम चाहिए एपीसिलिन का दूसरा मीडियम चाहिए किसका टेक्टा साइकलिन का इंसर्शनल इनेक्टिविशन क्या है कि जब हम किसी इंटिबाइटिक जीन की लोकेशन पर किसी फॉरंट ये निकलिया की इंसर लेटेस्ट एक खास्तरा की डिकरें का है ये देखिए अब आपको किसी भी मीडियम की कुई ज़रूत नहीं है, यह देखिए, क्रोमोजेनिक सबस्टेट, क्रोमोजेनिक सबस्टेट या मारकर है, इसे हम बड़े आसानी से पता कर सकते हैं, क्रोमोजेनिक सबस्टेट या मारकर है, इसे हम बड़े आसानी से पता कर सकते हैं, कि भाई बताईए, ट्रांस्फार्मेंट कौन है, ना गलेक्टूसाइडेज है अब यह देखे यह अल्फा गलेक्टूसाइडेज है अल्फा गलेक्टूसाइडेज है यह खास तरह का एक जीन है अब अगर आप इसको देखे अल्फा गलेक्टूसाइडेज जीन को देखे तो अगर इसमें आप देखें कि अगर इसका टांसफार तो इससे कोई भी कलर नहीं आता है, आप एंसे आइटिम देखेंगे, तापको मिलेगा, खास तरह की टायस जब डाली जाती है, और उसका अलफा गलेक्टोसाइड इसका जीन एक्टिव होता है, इनक्टिव हो जाता है, इस जीन पर जोड़ते हैं, तो कोई कलर नहीं देता ह लेकिन अगर यही अलफा गलेक्टोसाइड इजीन, अलफा गलेक्टोसाइड इजीन, जो है, यह देख पेटा, अगर यह नान टांसफार्मेंट है, इसका मतलब यह हुआ, कि इसको जो है किसी टांसफार्मेंट से लिक अंदर नहीं भेजा गया है, मतलब इसका टांसफार तो अलग-अलग मीडियम चाहिए आज हमको कुछा ही समझना है अलफा गलेक्ट्रोसाइडेस का जीन अगर इनेक्टिव हो गया तो वो ट्रांसपार्मेंट है उससे कोई कलर नहीं डेगा अगर हम डाइस को डालते हैं तो एकास तरह की डाइस है और दूसरा देखें यह और ब्लू कलर देखेगा देगा वो प्रोवाइड करेगा तो बड़े असानी से आप कलर देखे बता सकते हैं कि कौन सा जीन है मतलब वो जो कालोनी आपके हाथ में लगी है वो ट्रांसपार्मेंट है यह ना ट्रांसपार्मेंट है इस तरह से बता सकते हैं